Rahu और Ketu के दसवें भाव में होने से जुड़ी मान्यताएं क्या हैं? क्या इस भाव में होने से कोई संभावित लाभ है? ज्योतिष में दसवां भाव career, सार्वजनिक छवि और अधिकार को दर्शाता है। जब Rahu और Ketu छाया ग्रह इस भाव में होते हैं तो यह मिश्रित विश्वास उत्पन्न करते हैं। दसवें भाव में Rahu अक्सर सफलता, प्रसिद्धि और मान्यता की तीव्र इच्छा को दर्शाता है। यह व्यक्तियों को अपरंपरागत career पथ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करता है, जो संभावित रूप से उन्हें अपने क्षेत्रों में अग्रणी बनाता है। यहाँ Rahu की ऊर्जा महत्वाकांक्षा लाती है, लेकिन कभी-कभी कार्य जीवन संतुलन की कीमत पर। दूसरी ओर, दसवें भाव में Ketu सांसारिक सफलता और सार्वजनिक मान्यता से अलगाव का सुझाव देता है। हालांकि यह एक नकारात्मक भाव लग सकता है, लेकिन ये सेवा, आध्यात्मिकता या छिपी हुई प्रतिभाओं पर केंद्रित career की ओर ले जा सकता है जो दीर्घकालिक पुरस्कार लाते हैं। इस भाव के संभावित लाभों में गैर पारंपरिक career में सफल होने की क्षमता, अचानक प्रसिद्धि या सफलता प्राप्त करना और अद्वितीय कौशल के लिए सम्मानित होना शामिल है। Rahu की महत्वाकांक्षा और Ketu की उदासीनता को संतुलित करने से व्यक्ति के career में भौतिक और आध्यात्मिक दोनों तरह की सफलता मिल सकती है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे social media platform को सब्सक्राइब करें।